नमस्कार बहुत स्वागत आप सभी का मैं हूँ आपके साथ कोमल गंवार आप देख रहे हैं जी मीडिया का स्पेशल शो गुड लग आम तोर पर हम सोचते हैं कि आज का हमारा दिन कैसा रहने वाला है क्या कोई परेशानी आएगी या फिर कोई गुड नियूस बिल जाएग आज के लिए हमारा शुब रंग शुब अंक क्या रहेगा तो गुड लग में आपकी राशियों को देखते हुए ग्रहों को देखते हुए हम आपको बताएंगे आज का दिन आपकी राशियों के हिसाब से कैसा रहने वाला है ये सब भी बताने के लिए हमारे साथ मौजू तो शिर्वात करते हैं हमारी पहली राशी मेश राशी के साथ व्रिश्व राशी शुब अंक रहेगा दो शुब रंग सीगरी मितुन राशी आज किसी अधिकारी की मदद से आपके काम बनेंगे फाइनांस को जो भी समस्याय चल रही थी फाइनांस के काम में आपकी वो भी दूर होंगी आज फाइनांस को प्रियोरिटी पे रखें ओफिस में अफवाहों पर ध्यान ना दें बच्चों की पढ़ाई पर ध्यान देनी के आविशकता है परिवार की परिशानियों को लेकर तनाव थोड़ा आपको आज परिशान कर सकता है बिजनस में कोई डील भी बनेगी आज दिन को और भैतर बनाने के लिए ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंतर का जाब करें शुब अंक रहेगा एक शुब रंग नीला करक्राशी घर में कोई बदलाव कर सकते हैं कोई मांगलिक काम भी हो सकते हैं यात्र के योग भी बनते दिखाई दे रहे हैं बिजनस में लापरवाही बिलकुल ना करें काम खराब हो सकता है लव लाइफ में पार्टनर से शादी की बाद भी कर सकते हैं चीटियों को आटा डाले और केले की पेड़ की पूजा करेंगे तो दिन की समस्याओं का अच्छे से सामना कर पाएंगे शुब अंक रहेगा पांच, शुब रंग पीला सिंग राशी घर में किसी जरूरी बात पर आज चर्चा हो सकती है बच्चों पर ध्यान देने का दिन है निवेश को लेकर कोई प्लानिंग भी आज आप कर सकते है कोई भी फैसला लेने से पहले उसे दो बार सोट समझ ले पैसे के लेन देन में आज सावधानी रखे अगर कहीं दर्द की समस्या हो परिशान है तो डॉक्टर से जाच करानी बहुत जरूरी है अपनी हेल्थ को इग्नोर ना करें चना दाल और गुड अगर आप गाएं को खिलाते हैं तो दिन को भैतर कर पाएंगे शुब अंक रहेगा तीन, शुब रंग सफेद कन्याराशी, आज का दिन आपका काफी अच्छा बीतेगा खुद को काम में व्यस्त रखेंगे लोगों की नेगिटिव बातों को आज आप नजर अंदास करें किसी रिष्टेदार का घर पे आना हो सकता है शादी के अच्छे प्रिस्ताव भी आएंगे आज एक्स्ट्रा मैरिटल अफेर से बचना है दिन को भैतर बनाने के लिए भगवान कृष्ण को माखन चड़ाएं शुब अंक रहेगा आठ शुब रंग गुलावी